Guys, आज की वीडियो के कुछ vocabulary words हैं immaculate, mellow, shabby, mesmerize, retiree, brainstorm, choke up, impatient. Yes guys, और भी इसी तरह के वर्ड्स हैं, साथ में इनके मीनिंग और एग्जांपल्स के बारे में बात करेंगे ताकि इन्हें लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए याद करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। सो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, आप कुछ ना कुछ नया जरूर सीखेंगे। और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर भी मैं कुछ ना कुछ करता रहता हूँ। सो हेलो गाइज, I'm Nick and welcome back to my YouTube channel let me flow. Without any further ado let's jump to the video.
Intro.
So first word is immaculate. इसका मतलब होता है साफ़ सुथरा या फिर बेदाग या फिर जिसमें कोई कमी ना हो, त्रुटिहीन। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। I love to wear immaculate white shirts. मतलब मुझे सफ़ेद शर्ट्स पहननी बहुत ज़्यादा पसंद हैं जो बेदाग हों, साफ़ सुथरी हों। I love to wear immaculate white shirts. One more example is here, your dance performance on the stage was immaculate. मतलब स्टेज पर जो तुम्हारी डांस परफॉर्मेंस थी वो बहुत ही ज़्यादा त्रुटिहीन थी, उसमें कोई कमी नहीं थी, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी थी। Your dance performance on the stage was immaculate. Next word is impatient. इस वर्ड के दो मतलब होते हैं, मतलब किसी की गलती से बहुत जल्दी चिढ़ जाना या फिर किसी की गलती से बहुत जल्दी गुस्सा हो जाना। इस वर्ड को इस सेंस में भी यूज़ किया जाता है, किसी चीज़ को पाने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक होना या फिर किसी चीज़ को पाने के लिए बहुत ज़्यादा उतावला होना या फिर बेचैन होना। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। We should not be impatient with the youngers. मतलब हमें अपने से छोटों की गलतियों पर बहुत जल्दी चिढ़ना नहीं चाहिए या फिर बहुत जल्दी गुस्सा नहीं होना चाहिए। We should not be impatient with our youngers. एक और एग्जाम्पल है, I am so impatient to start my own business. मतलब मैं अपने खुद के बिजनेस को शुरू करने के लिए बहुत ज़्यादा उतावला हूँ या फिर बहुत ज़्यादा उत्सुक हूँ। I am so impatient to start my own business. Next word है मेलो। इसका मतलब होता है मधुर या फिर कोमल या फिर शांत टाइप में। चलिए एग्जांपल लेते हैं। Today I have got a mellow mood. मतलब आज मेरा शांत मूड है। Today I have got a mellow mood. एक और एग्जाम्पल है, I was very impatient kind of person but I am mellowed over the time. मतलब मैं एक ऐसा पर्सन था जो दूसरों की गलती से बहुत जल्दी चिढ़ जाता था या फिर दूसरों की गलती से बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता था, लेकिन मैं समय के हिसाब से मधुर हो गया, मैं समय के हिसाब से शांत हो गया। I was very impatient kind of person but I am mellowed over the time.
नेक्स्ट वर्ड है Shabby. इसका मतलब होता है कोई ऐसी चीज़ जो बहुत बुरी स्थिति में हो, या फिर आप बोल सकते हैं फटा पुराना टाइप में। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। I used to wear a shabby jeans, मतलब मैं एक ऐसी जीन्स पहनता था जो बहुत फटी पुरानी थी, या फिर आप बोल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा घिसी हुई थी। I used to wear a shabby jeans. One more example is here, you need to repair your shabby building, मतलब तुम्हें अपनी पुरानी बिल्डिंग को रिपेयर करने की ज़रूरत है, उसकी मरम्मत करने की ज़रूरत है। You need to repair your shabby building. Next word है Choke up. बेसिकली ये एक फ्रेजल वर्ब है। इसका मतलब होता है किसी दुख या फिर किसी फीलिंग की वजह से बोल ना पाना या फिर बोलने में परेशानी होना। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। Whenever I talk about her mother she chokes up, मतलब जब भी मैं उसकी मम्मी के बारे में बात करता हूँ तो वो इस बारे में बात नहीं कर पाती है, मतलब वो रोने वाली होती है, बोल नहीं पाती है। Whenever I talk about her mother she chokes up. एक और एग्जाम्पल है, she can't watch Baghban movie without choking up, मतलब वो बिना रोए बागबान मूवी नहीं देख सकती, मतलब मूवी देखते समय वो रोती है, कुछ बोल नहीं पाती है। She can't watch Baghban movie without choking up. Next word is mesmerize. इसका मतलब होता है किसी को मंत्रमुग्ध कर लेना या फिर अपनी ओर आकर्षित कर लेना, उसकी वजह से उसका किसी और में इंटरेस्ट नहीं होता है, उसका किसी और पर अटेंशन नहीं होता है। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। I am mesmerized by her smile, मतलब मैं उसकी मुस्कान की तरफ आकर्षित हो गया, उसकी मुस्कान की तरफ मंत्रमुग्ध हो गया। I am mesmerized by her smile. एक और एग्जाम्पल है, When I listen to her songs I was mesmerized by her voice, मतलब जब मैंने उसके गाने सुने तो मैं उसकी आवाज़ की तरफ मंत्रमुग्ध हो गया, उसकी आवाज़ की तरफ आकर्षित हो गया। When I listen to her songs I was mesmerized by her voice. Next word है Short-tempered. इसका मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता है, या फिर आप ये भी बोल सकते हैं क्रोधी। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। When someone scolds me I am very short tempered, मतलब मैं बहुत जल्दी गुस्सा हो जाने वाला इंसान हूँ या फिर मैं बहुत जल्दी क्रोधित हो जाने वाला इंसान हूँ जब कोई मुझे डांटता है। When someone scolds me I am very short tempered. एक और एग्जाम्पल है, she is very short tempered when it comes to her past, मतलब जब भी उसके पास्ट के बारे में बात करते हैं या फिर कोई ऐसी बात आती है जो उससे पास्ट से रिलेट करती है तो वो बहुत ही जल्दी गुस्सा हो जाती है या फिर बहुत ही जल्दी क्रोधित हो जाती है। She is very short tempered when it comes to her past.
Next word is retiree. इसका मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो काम को त्याग चुका हो या फिर काम से इस्तीफ़ा दे दिया हो या फिर काम करना बंद कर दिया हो। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। Mark's father is retiree, मतलब मार्क के पापा ने काम करना बंद कर दिया है या फिर काम से इस्तीफ़ा दे दिया है। Mark's father is retiree. एक और एग्जाम्पल है, I met a retiree to take some information about business. मतलब बिजनेस से जुड़ी जानकारी लेने के लिए मैं एक Retiree से मिला या फिर एक रिटायर्ड इंसान से मिला। I met a retiree to take some information about business. Next word है Brainstorm. इसका मतलब ये होता है कि एक ऐसी संकट की स्थिति या फिर उलझन की स्थिति जिसमें तुरंत रिएक्ट करना होता है। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। He had a brainstorm when I asked him where was he late night. मतलब देर रात को वो कहाँ था, जब मैंने उससे यह पूछा तो वो एक ऐसी उलझन की स्थिति में था जहाँ पर उसे तुरंत जवाब देना था, जहाँ पर उसे तुरंत रिएक्ट करना था। He had a brainstorm when I asked him where was he late night. इस वर्ड को एज अ वर्ब भी यूज़ किया जाता है। अगर हम इस वर्ड को एज अ वर्ब यूज़ करते हैं तो इसका मतलब हो जाता है थोड़े से समय में उलझन या फिर समस्या का समाधान निकालना या फिर तुरंत निर्णय लेना। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। Two players were in the front of footballer to take ball. Footballer had to brainstorm. मतलब फुटबॉलर के सामने बॉल को लेने के लिए दो प्लेयर्स थे, लेकिन फुटबॉलर को इस उलझन से निकलने का तुरंत निर्णय लेना पड़ा। Two players were in the front of footballer to take ball. Footballer had to brainstorm. Next word है Persuade. इसका मतलब होता है किसी को किसी चीज़ के लिए राजी करना या फिर किसी को किसी चीज़ के लिए मनाना। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। I persuaded her to change her decision. मतलब उसका निर्णय बदलने के लिए मैंने उसे मनाया। I persuaded her to change her decision. एक और एग्जाम्पल है, my family has persuaded me to get married. मतलब शादी करने के लिए मेरी फैमिली ने मुझे मना लिया है। My family has persuaded me to get married. Next एक फ्रेज है Bring समथिंग टू लाइट. इसका मतलब होता है किसी चीज़ पर रोशनी डालना या फिर किसी का राज खोलना या फिर किसी की गुप्त बात को बता देना। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। Police brought truth to light of car accident. मतलब कार एक्सीडेंट के सच पर पुलिस ने रोशनी डाली। Police brought truth to light of car accident. एक और एग्जाम्पल है, finally he brought reason to light why he was in dispute with his wife. आखिरकार वो अपनी बीवी से वाद विवाद में क्यों था, इस कारण पर उसने रोशनी डाली या फिर इस कारण का उसने राज खोला। Finally he brought reason to the light why he was in dispute with his wife. Next word है Irresponsible. इसका मतलब होता है गैर जिम्मेदार। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। When it comes to returning money, people are very irresponsible these days.
मतलब जब पैसा वापस देने की बात आती है तो आजकल लोग बहुत ज़्यादा गैर जिम्मेदार हो जाते हैं। When it comes to returning money, people are very irresponsible these days. एक और एग्जाम्पल है, you never come on time, you are such an irresponsible person. मतलब तुम कभी समय पर नहीं आते हो, तुम सच में एक गैर जिम्मेदार इंसान हो। You never come on time, you are such an irresponsible person. So that's it guys for this video. Guys आपके लिए होमवर्क है, आपके सामने दो वर्ड्स हैं, स्ट्राइड एंड मोमेंटरली। इन दोनों वर्ड्स की मीनिंग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो इन दोनों वर्ड्स को उनकी मीनिंग एंड एग्जांपल्स के साथ मैंने अपनी पिछली वीडियो में लिया है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप चेक भी कर सकते हैं। और गाइस आपको वीडियो कैसी लगी और आपने वीडियो में क्या नया सीखा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching this video guys, see you in the next video. जय हिंद, जय भारत।